नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों और मित्रों, साथियों, जीवन में असफलता का मूल कारण अहंकार होता है, अत्यधिक आत्मविश्वास होता है। इससे बचना चाहिए। और अहंकार उसी को होता है साथियों जिसे बिना किसी संघर्ष के सब कुछ प्राप्त हो जाता है। जिसने अपनी मेहनत और परिश्रम और संघर्ष से कुछ हासिल किया हो ना, वो दूसरों की मेहनत, परिश्रम और संघर्ष की कदर करता है। ओम नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, पुनः हृदय से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Gurumantra With Daati Maharaj के। यूट्यूब का ये आपका अपना चैनल है और इस पे मैं अपने जीवन के अनुभव को शेयर करने की कोशिश करता हूँ। न कोई दावा, न कोई विवाद, न कोई तर्क। हमेशा निवेदन करता हूं कि सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, मानो न मानो ये आपकी मर्जी। भारतीय सनातन संस्कृति की जो अद्भुत खुशबू है, जो विरासत है विद्वानों की, अपने अनुभव के आधार पर आंकलन आपके सामने रखता हूं। और ये मेरा सौभाग्य है कि भारतीय सनातन संस्कृति की अद्भुत धरोहर के, के साथ रहने का मौका मिला। आज विषय बड़ा सुंदर है। सूर्य और बुध देव 16 जुलाई को कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा है। कर्क राशि में सूर्य बुध का बुधादित्य योग 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेगा, इस विषय को लेकर आपके सामने हूं। मित्रों, सूर्य हमारी आत्मा का कारक है, चंद्रमा हमारे मन का कारक है और बुध हमारी बुद्धि का कारक है। तो बुद्धि, मन और आत्मा का समन्वय कैसा रहेगा इन 12 राशियों का, इस विषय पर कुछ कहना चाहता हूं। सूर्य 16 जुलाई को रात्रि दस बजकर छप्पन मिनट पर अपनी मित्र राशि कर्क में संचरण करेंगे। कर्क राशि में सूर्यदेव 16 अगस्त तक रहेंगे। साथियों और मित्रों, 14 जुलाई से श्रावण प्रारंभ हो चुका है, यानी श्रावण की शुरुआत हो चुकी, श्रावण का महीना शुरू हो चुका है, महादेव का ये अद्भुत महीना शुरू हो चुका है। और 17 जुलाई को बुध भी कर्क राशि में प्रवेश कर जाएगा। तो बुध देव और सूर्य देव का कर्क राशि में ज्योतिषीय विश्लेषण क्या है, इस विषय को लेकर आपके साथ मित्रों और साथियों, मेरी बात को थोड़ी देर ध्यान से सुनिएगा और इस विषय पर सुनना नहीं है तो एक दो मिनट को फॉरवर्ड करके आप राशिफल पे आ जाएं, लेकिन ध्यान से सुनिएगा। सूर्य बुध का बुधादित्य योग है कर्क राशि में 17 जुलाई से। मित्रों साथियों, बुध बुद्धि, चातुर्य, व्यापार, वाणी का कारक है, कम्युनिकेशन, और सूर्य देव आपकी आत्मा के कारक है। नवग्रहों में राजा के पद पर विराजमान है। यश, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा, सरकार का लाभ सूर्यदेव से मिलता है। सूर्यदेव का और बुधदेव का मिलन कर्क राशि में बुधादित्य योग के प्रभाव से जातक यशस्वी, बुद्धिमान और चतुर व्यक्ति होता है। सूर्य सूर्य बुध की ये युति बारह राशियों की में बारह भावों में अलग अलग रहेगी। अब जानना यह चाहते हैं कि आपके राशि के हिसाब से सूर्यदेव और बुधदेव आपके किस भाव में संचरण करेंगे और उस संचरण का किस प्रकार का फल आपको आपके जीवन में देखने को मिलेगा, कैसा रहेगा आपका कामकाज, कारोबार, रोजगार, कैरियर का क्षेत्र, इस गोचर के प्रभाव से जीवन के किस क्षेत्र में आपको अधिक लाभ मिलेगा, कब आपको मान प्रतिष्ठा मिलेगी, सामाजिक रुतबा बढ़ेगा, इन सारे विषयों को मैं बड़े विस्तृत रूप से आपको बताना जा रहा हूं। बारह राशियों पर सूर्यदेव और बुधदेव का प्रभाव। मित्रों, ये जो राशिफल है ना, ये आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए भी, बच्चों के लिए भी। ये एक मोटा मोटा आंकलन है। विशुद्ध रूप से आपकी स्वयं की जन्म कुंडली की नक्षत्र गणनाओं के आधार पर कुछ कहा जा सकता है जो आप जानना चाहते हैं, और इसके लिए नंबर आ रहे हैं, आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। मैं अब सबसे पहले मेष राशि की बात करूं। मेष राशि वालों के लिए सूर्यदेव पंचम भाव के अधिपति होकर चतुर्थ भाव कर्क राशि से संचरण करेंगे और बुध आपके लिए तीसरे और छठे भाव के स्वामी होकर चतुर्थ भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे। मेष राशि वालों के लिए चतुर्थ भाव में सूर्यदेव और बुधदेव का युति संबंध जीवन में सफलता, खुशी और मान सम्मान का संकेत दे रहा है। चतुर्थ भाव में विराजमान सूर्य और बुधदेव सप्तम पूर्ण दशा से दसम स्थान को देखेंगे और कालपुरुष की कुंडली में दसम स्थान नौकरी, आजीविका, व्यापार, मान प्रतिष्ठा, यश, सरकार और कर्म से संबंध रखता है। कामकाज, नौकरी, व्यवसाय के लिहाज से सूर्यदेव और बुधदेव की चतुर्थ भाव में उपस्थिति आपको कर्म की ओर प्रेरित करेगी। कामकाज और कारोबार के लिहाज से आपके लिए समय बेहतरीन समय में से एक समय होगा। कारोबार संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी। नौकरी व्यवसाय संबंधी कार्यों में दिलचस्पी बनी रहेगी। कारोबार में परिश्रम और मेहनत का पूरा लाभ प्राप्त होगा और कर्म के बलबूते पर जीवन में आप प्रगति और सफलता की ओर अग्रसर होंगे, क्योंकि दसवां स्थान सरकार से भी संबंध रखता है। इसलिए वे जातक जो सरकारी नौकरी में कार्यरत है, प्रशासनिक कार्यों से संलग्न है, उन्हें प्रयासों में अनुकूल लाभ मिलेगा। यहाँ आपका स्टेटस भी है, यहाँ आपके पिता का काम भी है, तो पिता को सफलता मिलेगी, आपकी मन की अभिलाषाएं पूरी होगी, पद प्रतिष्ठा, इंक्रीमेंट और प्रमोशन का लाभ मिलेगा। बुधदेव का संबंध कारोबार से, व्यापार से, मार्केटिंग से, नेटवर्किंग से, तो जो इन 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 क्षेत्रों से जुड़े हुए लोग हैं उन्हें शानदार शानदार सफलता मिलेगी। नए कार्य में किया गया पूंजी पूंजी निवेश लाभकारी रहेगा। यदि आप नौकरी में उच्च अधिकारी का सहयोग मिलेगा और सहयोग के द्वारा आप अपनी किस्मत को बदल सकते हैं। पारिवारिक लिहाज से सूर्यदेव की चतुर्थ भाव में उपस्थिति आपके लिए घरेलू वातावरण में थोड़ा सा तल्खी का संकेत दे रही है।
इसलिए पारिवारिक सदस्यों के साथ व्यवहार करते समय विनम्रता की भाव रखना बहुत जरूरी है। संभल कर व्यवहार करें और घरेलू समस्याओं को चातुर्य और बुद्धि से निपटने की कोशिश करें, सुलझाने की कोशिश करें और वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें, क्योंकि घरेलू मसलों में थोड़ी सी परेशानी है। मौन को अपनाना आपके लिए लाभदायक रहेगा। विवाद और बहसबाजी से बचे। हाँ, यदि भूमि भवन वाहन संबंधी कोई मसला है तो आप कदम आगे, आगे बढ़ा सकते हैं। शिक्षा से जुड़े जातकों के लिए मेहनत के अनुरूप, परिश्रम के अनुरूप सफलता मिलेगी। आपकी परीक्षा परिणाम आपकी मेहनत पर निर्भर होगा। इस समय मानसिक स्थिति को बैलेंस करके चलेंगे तो सफलता आपका साथ देगी। सावधानियां क्या है? घर में सुखद वातावरण के लिए किसी प्रकार के कठोर निर्णय से बचना होगा। परिवार को लेकर थोड़ा सा धैर्य से काम करें, अन्यथा पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों में दूरियां बढ़ सकती। क्या उपाय करें? मित्रों साथियों, हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नानोपरांत सूर्य उदय के समय थोड़ी देर जब सूर्य बाहर निकल रहा हो तो हल्की धूप में बाहर जरूर बैठे। कई बार आपको लगेगा कि daati maharaj या क्या कह रहे हैं कि भाई सुबह उठी और पूजा के रूप में थोड़ी देर धूप में बैठी। देखिए भाई, सूर्य ऊर्जा का कारक है और आप शांत भाव से उगते हुए सूर्य में थोड़ी सी देर पांच दस मिनट बैठकर ओम घृणी सूर्याय आदित्याय नमः या ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हैं तो सूर्य की पूर्ण ऊर्जा आपको प्राप्त होगी। तत्पश्चात अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाई और सूर्य अष्टक का एक पाठ करें। कैरियर, कारोबार, नौकरी और व्यवसाय में कहीं प्रॉब्लम है, श्वेतार्क का पौधा होता है, आग का पौधा, उसमें लगातार सात दिन जल चढ़ा के देखेगा। ये सूर्य के लिए बहुत अद्भुत उपाय माने गए। नमूना में बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातकों के लिए सूर्य देव चतुर्थ भाव के स्वामी होकर तीसरे भाव में कर्क राशि में संचरण करेंगे और बुधदेव आपके लिए दूसरे और पंचम भाव के स्वामी होकर तीसरे भाव कर्क राशि में रहेंगे। यानी सूर्य और बुधदेव का बुधादित्य योग तीसरे भाव। तीसरे भाव में विराजमान सूर्य देव और बुधदेव सप्तम पूर्ण दृष्टि से नवम भाव को देंगे और नवम भाव आपका भाग्य है, भाग्य आपके पक्ष में करवट ले रहा है। तो वृषभ राशि वालों के लिए कारोबार, कैरियर में नेटवर्किंग और मार्केट मार्केटिंग का लाभ मिलेगा। वृषभ राशि वालों के लिए सूर्य देव और बुध देव की युति तीसरे भाव में कर्क राशि में है ना, तो कार्य क्षेत्र में आपका प्रभाव और प्रभुत्व बढ़ेगा। कामकाज कारोबार में नई रणनीतियां आपके लिए लाभकारी रहेगी। कार्य क्षमता में सुधार होगा और नए संपर्क बनाने के साथ साथ पुराने संपर्कों का भी लाभ मिलेगा। डॉक्यूमेंटेशन, सेल, फाइनेंस, शिक्षा से जुड़े जातकों को सूर्यदेव और बुधदेव का तीसरे भाव में गोचर लाभकारी परिणाम देगा। आप नौकरी में हैं, अपनी कर्मठता के बलबूते पर बेहतरीन प्रदर्शन का मौका आपको मिलेगा और पदोन्नति और मनोनुकूल स्थानांतरण के योग भी बने। कारोबार में करीबी रिश्तेदारों और भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। रोजगार के लिए की गई यात्राएं आपके लिए महत्वपूर्ण और लाभदायक रहेगी, परंतु लंबी यात्राओं में थोड़ी सी सावधानी बहुत जरूरी।
जोश, उत्साह और आशावादी विचारों से कार्यक्षेत्र के अपना प्रभुत्व जमाने में आप सफल रहेंगे। खेलकूद शिक्षा से जुड़े जातकों को इस दौरान अच्छा खासा लाभ अर्जित कर सकते। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से घर परिवार का आपको साथ मिलेगा और आपको प्यार भी मिलेगा परिवार, परंतु दूसरों पर हावी होने की प्रवृत्ति आपके लिए नुकसानदायी हो सक हो सकती है। इस समय अंतराल में घर परिवार और मित्रों के साथ कई यात्राओं का संकेत भी नजर आ रहा है, लेकिन पुनः याद दिला रहा हूं कि यात्रा में सावधानी अपेक्षित है। विशेष सावधानी, अपने निर्णय को लेकर थोड़ा सतर्कता बरतें। घर के माहौल को सुधारने के लिए संयमित होकर कोशिश करें। धैर्य और संयम का परिचय दे। पारिवारिक लोग आपके साथ रखें, लेकिन कोई नई चीज आप स्थापित करना चाहते हैं तो परिवार को कॉन्फिडेंस में जरूर लें। क्या उपाय करें? वृषभ राशि वालों, हर रोज हर रोज श्रद्धानुसार गुड़ किसी गरीब व्यक्ति को दान में दीजिए। लगातार ये 16 अगस्त तक थोड़ा सा भी दीजिए जरूर, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। और बुधवार के दिन गणपति की पूजा करना बड़ा शुभ रहेगा और गणपति को मोदक अर्पित करना बड़ा लाभकारी रहेगा। और कंजकों को मोदक मोदक बांटना कारोबार की दृष्टिकोण से शुभ फल प्रदान करेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए सूर्यदेव तीसरे भाव का अधिपति होकर दूसरे भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे और बुधदेव आपके लगन और चतुर्थ भाव के स्वामी होकर दूसरे भाव में रहेंगे। दूसरे भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव सप्तम पूर्ण दशा से अष्टम भाव को देखेंगे और अष्टम भाव रहस्य का भाव है, आपके आयु का भाव है, आपकी साधना का भाव है, आपका ऑकल्ट का भाव है, आपका इनकम टैक्स, आपका जीएसटी, आपका सेल टैक्स, आपके ससुराल पक्ष है। मिथुन राशि वालों के लिए सूर्यदेव और बुधदेव की युति व्यवसाय में लाभकारी परिणाम देगी। सूर्यदेव बुधदेव की द्वितीय भाव में उपस्थिति और सब अष्टम भाव को देखना आपके आर्थिक पक्ष को मजबूत करेगा और कहीं से भी मिले धन जरूर मिलेगा, बैंक बैलेंस जरूर बढ़ेगा। प्रशासनिक कार्यों से जुड़े जातकों को अच्छा लाभ मिलेगा। यदि आप नवीन योजनाओं में निवेश करना चाहते हैं तो लाभ मिलेगा। छोटी छोटी योजनाओं में भी लाभ मिलेगा आपको। आपकी सोच, आपकी कार्य क्षमता और नेतृत्व क्षमता का विस्तार होगा, आत्मबल मजबूत रहेगा। यदि आप पारिवारिक व्यवसाय से जुड़े हुए हैं तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी। व्यवसाय को बढ़ाने के लिए की गई प्लानिंग का लाभ संचित धन के रूप में आपको प्राप्त होगा। मिथुन राशि वालों के लिए बुधदेव चतुर्थ भाव के स्वामी हैं। ऐसे व्यक्ति जो घर में बैठकर अपने कामों को संचालित करते हैं उनके लिए भी इस समय उन्नतिकार रहेगा। रोजगार और आर्थिक विस्तार के लिए परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा। अनावश्यक कारोबारी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। जमीन जायदाद में निवेश का लाभ मिलेगा और अतिरिक्त धन कमाने का अवसर भी प्राप्त होगा। पारिवारिक और सामाजिक लिहाज से ये समय आपके लिए अच्छा संकेत है। परिवार के साथ उठने बैठने और यात्राओं पर जाने का मौका मिलेगा, परंतु वाणी का प्रयोग संयम से करें, भाषा का गलत प्रयोग नहीं करें। इससे आपके परिवार में दूरियां बढ़ सकती। स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा सजग रहे, चिकित्सा पर खर्चा बढ़ सकता है और विशेष रूप से आंखों को लेकर विशेष सावधानी क्या है, स्वभाव की कठोरता से बचे।
अनैतिक कार्यों से दूर रहे। उपाय क्या है? हर रोज श्रद्धा अनुसार एक मुट्ठी, दो मुट्ठी, तीन मुट्ठी चींटियों को भोजन देना बड़ा शुभ रहेगा और माँ भगवती की उपासना करेंगे तो और लाभकारी रहेगा। ओम दुम दुर्गाय नमः। नमनान बात करते कर्क राशि की। कर्क राशि वालों के लिए सूर्यदेव दूसरे भाव के स्वामी होकर लगन भाव में संचरण कर रहे हैं और बुधदेव द्वादश और तीसरे भाव के स्वामी होकर सूर्यदेव के साथ संचरण कर रहे हैं। लगन भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव सप्तम पूर्ण दशा से सप्तम भाव को देखेंगे। कर्क राशि वालों के लिए सूर्यदेव और बुधदेव की लगन भाव में उपस्थिति रोजगार को लेकर शुभ संकेत दे रही। व्यापारी वर्ग को विशेष लाभ मिलेगा और अनावश्यक दिक्कत और परेशान से छुटकारा मिलेगा। सकारात्मक ऊर्जा मनोबल वृद्धि करेगी और पूर्ण लग्न और परिश्रम से कर्म क्षेत्र में आप आगे बढ़ेंगे। अपने परिश्रम से व्यापार को नई दिशा और गति देने में आप सफल होंगे। शानदार विल पावर का लाभ मिलेगा और जिससे आप इस अपने आप को भाग्यशाली महसूस करेंगे। साझेदारी कार्यों में विशेष सफलता मिलेगी। यदि आपका पारिवारिक संयुक्त व्यापार है तो ये समय आपके लिए परेशानियों से छुटकारा दिलाने वाला होगा। देश विदेश से कारोबारी संबंध बनेंगे, नवीन योजनाओं का लाभ मिलेगा, बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी। सूर्य बुध देव और बुध देव के लगन में गोचर के प्रभाव से आप एक्टिव बहुत रहेंगे, चाहे वो कारोबार हो, चाहे नौकरी हो, चाहे व्यवसाय। साथ ही आपका परिवार आपके साथ कंधा से कंधा कंधा मिलाकर खड़ा होगा। अपने परिवार की सकारात्मक ऊर्जा के साथ साथ आप अपने लक्ष्य की ओर निरंतर आगे बढ़ेंगे, परंतु निजी संबंधों को लेकर इस समय थोड़ा सा परेशानी का संकेत दे रहा है। विशेषकर जीवन साथी की टकराव की संभावना है। जीवन साथी पर अधिक रोक टोक और बहसबाजी आपकी परेशानी का कारण बनेगी। स्वास्थ्य के लिहाज से संयम से बरतने का समय है। स्वास्थ्य को लेकर किसी प्रकार की लापरवाही नहीं बरते। हाँ, यदि हाई बीपी है, लो बीपी या रक्त में संबंधित कोई समस्या है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिए। विशेष सावधानी क्या है? तो लंबी यात्राओं में स्वयं वाहन चलाकर न करता अच्छा रहेगा और यात्रा में सावधानी बहुत जरूरी। वाहन प्रयोग बहुत सावधानी से करें। अधिक पैसे कमाने की चाहत में आपको किसी मुसीबत में डाल सकता है, इसे शॉर्टकट रास्ता नहीं अपनाए। नमनन उपाय क्या है? तो देसी कूलर में खांड भर दीजिए और ये कहीं वीराने में दबा दीजिए। मछलियों को भोजन देना भी बड़ा शुभ रहेगा। नमनन और बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए सूर्यदेव लगन भाव के स्वामी होकर बारहवें भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे और बुधदेव अपने ग्यारहवें और दूसरे भाव के स्वामी होकर सूर्यदेव के साथ बारहवें भाव में संचरण कर रहे हैं। बारहवें भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव की दृष्टि छठे भाव पर है। सिंह राशि वालों के लिए सूर्यदेव और बुधदेव का द्वादश भाव में संचरण और छठे भाव को देखना नौकरी में कार्यरत जातकों के लिए सफलता के नए द्वार खोलता है। कारोबार में श्रेष्ठ फलों की प्राप्ति होगी। बड़ी कम मल्टीनेशनल कंपनियों के साथ काम करने का मौका मिलेगा। कर्म से भाग्य निर्मित होगा। इस समय आपका मनोबल बढ़ाएगा, आय के अतिरिक्त साधन पैदा करेगा। आप व्यवसायी है तो कारोबार में सफलता के साथ साथ देश विदेश में कारोबारी संबंध बनेंगे।
आर्थिक धनकोष में मजबूती होगी। आयात और निर्यात कार्य में सफलता मिलेगी और आपकी मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। प्रतिद्वंदियों से छुटकारा मिलेगा। मार्केटिंग, सेल्स, फाइनेंस के क्षेत्र में अच्छा खासा लाभ होगा, परंतु आंखों को खोलकर चलना बहुत जरूरी होगा। परिवार के लिहाज से समय अनुकूल है। पारिवारिक सदस्यों के साथ मेल मिलाप बढ़ेगा और पारिवारिक सदस्यों का सामाजिक कार्य और सेवाओं में सहयोग मिलेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से संयमित होकर चले। मानसिक तनाव की वजह से अवसाद की स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। अपनी सोच और विचारों पर पैनी नजर रखना बहुत जरूरी है। सावधानी क्या, झूठे दिखावे के कारण धन का अंधाधुंध खर्च बैंक बैलेंस बिगाड़ेगा। कानून के विरुद्ध कोई कार्य नहीं करे और लिखित कार्यों में सावधानी बरते। उपाय क्या है, हर रोज केसर और हल्दी का तिलक भाल और कंठ पर जरूर करें और भगवान सूर्य को जल देने के बाद चमेली के नौ फूल किसी भी सरोवर तालाब में हर रोज सूर्य उदय के समय प्रभावित करना लाभकारी रहेगा। नमन और बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के लिए सूर्य देव बारहवें भाव के स्वामी होकर ग्यारहवें भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे। राशि अधिपति बुध देव आपके दसवें और लगन भाव के स्वामी होकर सूर्य के साथ ग्यारहवें भाव में संचरण करें। ग्यारहवें भाव में विराजमान सूर्य देव और बुध देव सप्तम पूर्ण से पंचम भाव को देखेंगे। कन्या राशि वालों के लिए सूर्यदेव और बुधदेव एकादश स्थान में, लाभ स्थान में, आय स्थान में बुधादित्य योग का निर्माण कर रहे हैं। कई प्रकार की भूमिका और नई जिम्मेदारियों का संकेत दे रहे हैं। कामकाज, व्यवसाय, नौकरी के लिहाज से ये समय आप अपने क्षेत्र में एक अलग पहचान बनाने में सक्षम होंगे। व्यवसाय हो, व्यवसाय का विस्तार होगा। कैरियर और रोजगार को लेकर नए रास्ते खुलेंगे। सूर्यदेव और बुधदेव का गोचर आपको प्रतिष्ठित व प्रभावशाली लोगों से मुलाकात करवाएगा। समाज के उच्च और समृद्धि लोग, समृद्धिशील लोगों से संबंध बनने से कारोबारी संबंधों में विस्तार होगा। कारोबार में नई गति आएगी जो भविष्य में लंबे समय तक लाभकारी रहेगी। सामाजिक सरोकार बढ़ेगा, देश विदेश से अच्छे सौदों का लाभ मिलेगा। ये गोचर आपको भावी योजनाओं में कुछ परिवर्तन करने का संकेत मिलेगा, जिससे अनुकूल और लाभकारी परिणाम आपको प्राप्त होंगे। आप व्यवसायी है, इस समय अवधि में मार्केट में एक अलग पहचान आपकी बनेगी और मार्केटिंग में आपके संबंधों का लाभ स्पष्ट रूप से आपको दृष्टिगोचर होगा। सामाजिक, पारिवारिक और निजी जीवन के लिहाज से ये rashi parivartan आपके लिए अनुकूलता का संकेत दे रहे हैं। पारिवारिक संबंधों का लाभ मिलेगा, छोटे भाई बहनों के मतभेदों में कमी आएगी, सामाजिक और पारिवारिक कार्यों में बैठने का अवसर मिलेगा। कुछ नए मित्र, कुछ नए सामाजिक आयोजन आपके जीवन में उत्सुकता और आनंद में वृद्धि करेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से आपको उदर संबंधी रोगों से सावधान रहना चाहिए। भोजन में खान पान में शुद्धता रखें। अनियमित खान पान पाचन संबंधी तकलीफ दे सकता है। विशेष सावधानी क्या है? संतान की शिक्षा संबंधी मामलों को लेकर थोड़ा संवेदनशील रहना पड़ेगा। नए निवेश और धन के लेन देन में लापरवाही नहीं बरते, सावधानी जरूरी। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार साबुत मूंग हरे कपड़े में बांधिए, और हर बुधवार को किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री या किन्नर को दान में। मित्रों साथियों, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय बीची दुर्गा नवराण मंत्र है, इस मंत्र का जाप करना भी कल्याणकारी रहेगा। नमन और बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए सूर्यदेव ग्यारहवें भाव का अधिपति होकर दसम भाव कर्क राशि में संचरण करेगा। बुधदेव आपके नौवें और बारहवें भाव के स्वामी होकर दसम भाव कर्क राशि संचरण करे। दसम भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव सप्तम पूर्ण से चतुर्थ भाव को देख रहे। तुला राशि वालों के लिए सूर्यदेव और बुधदेव दसम भाव में कर्म स्थान में बुधादित्य योग बना रहे और ये समय सकारात्मक परिणामों का संकेत दे रहा है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दसम भाव में सूर्य की उपस्थिति बड़ी दिग्बली मानी जाती है। इस अवधि में आपको मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण लाभ और सफलता मिलेगी और सकारात्मक सोच के साथ भाग्य के साथ भी आपको मिलेगा। वे युवा जो कैरियर की तलाश में प्रयत्नशील है उनके लिए यह समय मील का पत्थर साबित होगा। कैरियर को नई दिशा और नई शुरुआत के लिए सूर्यदेव और बुधदेव का मिलन आपके लिए पूर्ण रूप से सहयोगी साबित होगा। अच्छी प्रबंधन क्षमता, संघर्ष, मेहनत आपकी मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी करेगा। समाज में अपने को स्थापित करने के लिए आपके पास ये महत्वपूर्ण अवसर उपलब्ध है। अपनी क्षमता और सामर्थ्य के बलबूते पर आर्थिक स्थिति को आप सुदृढ़ करेंगे। सामाजिक सुयश में बढ़ोतरी होगी। कर्म प्रधान समय है ये एक महीना, कर्म से भाग्य आपका बदलेगा। साथ ही राजनीति से आप संबंध रखने वालों के लिए सूर्यदेव और बुधदेव का कर्क राशि में संचरण एक सुनहरा अवसर प्रदान करे। यदि आप एक प्रशासनिक अधिकारी है, सरकार में उच्च पद पर आसीन है, किसी प्रकार से सरकार से आपका संबंध है, सूर्यदेव का ये गोचर आपको विशेष लाभ देगा। पारिवारिक लिहाज से ये समय अच्छा रहेगा। पिता और पिता तुल्य व्यक्ति का साथ मिलेगा, सहयोग मिलेगा, मनोबल बढ़ेगा। साथ ही पिता के सहयोग से आप के जो अच्छा मार्गदर्शन मिल रहा है वो हर क्षेत्र में आपके लिए उपयोगी रहेगा। भूमि, भवन और वाहन में पूंजी निवेश के लिए ये एक महीना उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से थोड़ा सा संभल कर चलने का समय। चेस्ट संबंधी समस्या आपको तकलीफ दे सकती। यदि कोई पुरानी बीमारी है तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं करना भाई। सावधानी, माता पिता और पारिवारिक सदस्यों से बात करते समय शब्दों का चयन सम्मानपूर्वक होना चाहिए। पारिवारिक सुख साधन और विलास विलासता पर धन का व्यय आर्थिक कष्ट का संकेत दे रहा है, इससे भी बचे। उपाय क्या करें, बहुत उत्तम रहेगा इन एक महीने में, क्योंकि ये एक महीना surya rashi parivartan रहेगा। इन एक महीने में हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत अपनी पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएगा। ओम लंग लक्ष्मय नमः, ये अद्भुत मंत्र है माँ लक्ष्मी का, इसका जाप करिए। चावल और दूध की खीर बनाइए और हर शुक्रवार को आप कंजकों को अपने हाथ से खिलाइएगा, बड़ा शुभ रहेगा। हाँ, यदि शुक्रवार के दिन आप नमक का सेवन नहीं करें तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए सूर्यदेव दसम भाव का स्वामी होकर नवम भाव कर्क स्थान में संचरण करेगा और बुधदेव आपके लिए अष्टम और ग्यारहवें भाव के स्वामी होकर नवम भाव में सूर्यदेव के साथ संचरण करेंगे।
नवम भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव सप्तम पूर्ण दृष्टि से तीसरे भाव को देखेंगे और तीसरा भाव आपका पुरुषार्थ है। वृश्चिक राशि वालों के नवम भाव में बन रहा बुधादित्य योग आपके लिए शुभ साबित होगा। जीवन में सुख समृद्धि की ओर अग्रसर होंगे। कर्म क्षेत्र में अपने को आपको साबित करने का कई मौके आपके हाथ में आएंगे। भाग्य का सितारा चम चमके। कहीं से भी प्रत्याशित अथवा रुके हुए धन की प्राप्ति का संकेत है। संघर्ष, मेहनत, परिश्रम का पूर्ण लाभ मिलेगा। संचित धन को उसमें वृद्धि होगी। प्रतिष्ठित और प्रभावशाली व्यक्तियों के सहयोग से रुके हुए काम गति पकड़ेंगे। कारोबारी मसले हल होंगे। भाग्य का सितारा आपके पक्ष में होने से आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। नौकरी, रोजगार और आजीविका से जो मामले हैं, जो परेशानी है, उसमें कमी आएगी। रिसर्च, ज्योतिष, किसी भी प्रकार की गहन खोजबीन से संबंधित कार्यों में सफलता मिलेगी। पारिवारिक और सामाजिक रूप से समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। सामाजिक सरोकार बढ़ेगा। सामाजिक सामाजिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। पारिवारिक गलत गलतफहमियों में कमी आएगी। परिवार के बड़े लोगों से रिश्तों में मधुरता आएगी। घर परिवार में खुशी के समाचार मिलेंगे। पैतृक संबंधी जो मसले हैं, संपत्ति संबंधी मसले हैं, यदि कोई मामला अटका हो तो उसे आप अवश्य उसमें आपको सफलता मिलेगी। साथ ही ससुराल पक्ष से संबंधों में सुधार होगा। धार्मिक यात्रा पर जाने का योग है। धर्म कर्म और आध्यात्मिक रुझान रहेगा और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से समय आपके लिए अनुकूल। लंबे समय से चले आ रही कुछ बीमारी में राहत भी मिलेगी। विशेष सावधानी, गुप्त शत्रुओं से सावधान रहे। नौकरी व्यापार में किसी प्रकार का परिवर्तन नुकसान देगा। जो काम चल रहा है उसमें ज्यादा मेहनत करें और विस्तार करना बहुत जरूरी है, तो पारिवारिक रजामंदी से करें। उपाय क्या है? अद्भुत रहेगा ये उपाय आपके लिए कि हर मंगलवार के दिन श्रद्धानुसार साबुत मसूर सफाई कर्मचारी विधवा महिला को दान में दें। हर रोज अपने घर में पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाई और एक पाठ बजरंग बाण का जरूर करें। ओम हम हनुमते नमः, इस मंत्र का जाप करना भी उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि की। धनुराशि वालों के सूर्यदेव नवम भाव के अधिपति होकर अष्टम भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे। बुधदेव आपके सप्तम और दसम भाव के स्वामी होकर अष्टम भाव में सूर्यदेव के साथ संचरण करें और अष्टम भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव सप्तम पूर्ण दशा दूसरे भाव को देखेंगे। धनुराशि वालों के लिए सूर्यदेव बुधदेव का अष्टम भाव में विराजना कैरियर, कामकाज और रोजगार को लेकर थोड़ा सा उतार चढ़ाव का संकेत दे रहा है। कार्य व्यवसाय में अनुकूल परिणामों की प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष की आवश्यकता महसूस होगी। आपका बिजनेस पार्टनर या आप फैमिली बिजनेस से संबंध रखते हैं तो इस समय थोड़ा सा संयम से काम करना पड़ेगा। इस अवधि में जो लोग आपके साथ काम कर रहे हैं उनसे तू तू मैं मैं ना हो, कलह ना हो, विवाद नहीं हो, इससे आपको बचना चाहिए। सूर्यदेव और बुधदेव का गोचर की ये अवधि आपके लिए थोड़ी सी कठिन परिस्थितियों का संकेत दे रही, मेहनत का संकेत दे रही, संघर्ष का संकेत दे रही। धैर्य और संयम से काम करें, सही योजना बनाकर आगे बढ़े। यदि आप शेयर मार्केट से संबंध रखते हैं तो नुकसान उठाना पड़ सकता है, लापरवाही नहीं करें। यदि आप नौकरी में हैं तो कार्यस्थल पर अपनों से बनाकर रखें जो सहकर्मी आपके साथ काम करते हैं और बॉस से टकराव नहीं करें। नौकरी बदलने की प्रबल इच्छा भटकाव पैदा करेगी और नौकरी में समस्या आ जाएगी। कार्यक्षेत्र में प्रतिद्वंदी भी आपका मनोबल गिराने की पूरी कोशिश करेंगे, सावधानी से काम करें। सामाजिक और पारिवारिक लिहाज से ये समय आपको ज्यादा कुछ नहीं दे पाएगा। परिवार के साथ भी जो संवाद है वो इतना अच्छा नहीं रहेगा। पारिवारिक रिश्तों में प्रेम और सौहार्द बनाए रखने के लिए आपको प्रयास करना होगा। व्यक्तिगत व्यक्तिगत बातों और मसलों पर उलझना कलह और झंझटों का संकेत है, इससे बचना होगा। और स्वास्थ्य के लिए लिहाज से समय थोड़ा सा सावधानी, क्रोध ना करें, तनाव हावी न होने दें, अत्यधिक संवेदनशीलता से बचे और स्वास्थ्य पर थोड़ा सा विशेष ध्यान दें। विशेष सावधानी क्या है, किसी भी नए कारोबार में मोटा पैसा नहीं लगाए, स्वभाव में जल्दबाजी से बचे, पारिवारिक रिश्तों में असंतोष की भावना दूरियां बढ़ाएगी, इस बात का ध्यान रखें। क्या करें, लगातार ये एक महीना, लगातार एक महीना प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल देने के उपरांत श्रद्धानुसार चने की दाल किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में दीजिएगा। तुलसी के पौधे के आगे हर रोज सुबह शाम शुद्ध देसी घी का दीपक जलाना लाभकारी रहेगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जाप आप ये एक महीना जरूर करें। नमन बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए सूर्यदेव अष्टम भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव कर्क राशि से संचरण करेंगे और बुधदेव आपके लिए छठे और नवम भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव में सूर्यदेव के साथ कर्क राशि में संचरण करेंगे। सप्तम भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव सप्तम पूर्ण दृष्टि लगन भाव को देख रहे हैं। मकर राशि वालों के लिए सूर्यदेव और बुधदेव का सप्तम भाव में युति कामकाज, रोजगार वो आर्थिक दृष्टिकोण से इस बात का संकेत दे रहा है कि भाई थोड़ा सा संभल कर लाभ मिलेगा, पैसा भी मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा संभल कर काम करना होगा। कामकाज का दबाव मानसिक नहीं होना चाहिए, आपके मन पर ज्यादा ना पड़े, इस पर भी थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। आप नौकरी में है तो इस समय इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि आप अपने बॉस का खिलाफ कुछ नहीं करें और नैतिकता का दामन पकड़ कर रखें। सहकर्मी और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ मतभेद उत्पन्न हो सकता है आपकी कार्यशैली की वजह से। आप चाहते हैं कि आपको लाभ मिले, सफलता मिले, तो जो लोग आपके साथ काम कर रहे हैं उनके प्रति जो दृष्टिकोण आपका है वो थोड़ा उदारता और दया और करुणा का होना चाहिए। साझेदारी के कार्यों में लाभ मिलेगा, लेकिन नजरें खुली रखना बहुत जरूरी है। पार्टनर आपको धोखा दे सकता है। सरकारी नौकरी में लाभ और सफलता का अच्छा संकेत मिल रहा है। सरकारी टेंडर का लाभ मिलेगा। इस दिशा में यदि आप प्रयास करें तो सफलता आपका साथ देगी। इसके साथ ही आप अकाउंट के क्षेत्र में हैं, आप वकालत के क्षेत्र में, न्यायालय में काम करते हैं, मार्केटिंग के क्षेत्र में काम करते हैं, तो समय बड़ा अनुकूल। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से समय थोड़ा सा धैर्य और संयम का है। इस समय तलखी आपको नुकसान दे जाएगी। अपनी अपेक्षाओं को नियंत्रण में रखकर अपने स्वभाव में बदलाव लाने की जरूरत होगी। आपकी स्वभाव की निराशा आपके व्यक्तिगत जीवन को प्रभावित करेगी, तो निराशा को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। घरेलू समस्याओं को एक दूसरे से शेयर करने से लाभ मिलेगा और व्यर्थ का भय, भ्रम, भ्रांति नुकसान दे सकती, फॉल्स इल्यूजन से बचना बहुत जरूरी। लेकिन आर्थिक पक्ष में ठीक रहेगा, काम बनेंगे, धन भी आएगा, वर्चस्व भी बढ़ेगा, लेकिन कुछ बातें जो मैंने बताई इस पर काम करें और विशेष रूप से दाम्पत्य संबंधों में मनमुटाव न हो, इस पर काम करिएगा और जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर भी लापरवाही नहीं करें। उपाय क्या है, प्रत्येक बुधवार को श्रद्धानुसार इलायची आप अपनी जेब में डालिए और जो भी मिलता है उसको एक इलायची भेंट जरूर करें। गाय को हरा पालक अपने हाथ से खिलाना बड़ा शुभ रहेगा। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए सूर्यदेव सप्तम भाव के अधिपति होकर छठे भाव कर्क राशि में संचरण करेंगे और बुधदेव आपके लिए पंचम और अष्टम भाव के स्वामी होकर छठे भाव कर्क राशि में सूर्यदेव के साथ संचरण करेंगे। छठे भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव सप्तम पूर्ण दृष्टि से बारहवें भाव को देखेंगे। ये जो समय है कुंभ राशि वालों को फुल ऑफ चैलेंजेस का है, मेहनत का है, परिश्रम का, संघर्ष का, लेकिन इसके साथ साथ मौके भी मिले। व्यवसाय, नौकरी, कामकाज में चुनौतियां जरूर है, लेकिन लाभ भी मिलेगा। यदि आप कार्य को विस्तार करना चाहते हो तो परिश्रम की जरूरत है। आजीविका के नए साधन मिलेंगे, लेकिन सतर्कता जरूरी है। धन मिलेगा, लेकिन शॉर्टकट रास्ता से बचना होगा। हाँ, मनोबल में कमी नहीं आए, परिश्रम में कमी नहीं आए, आलस्य और प्रमाद आप पर हावी नहीं हो, इस पर आपको काम करना होगा। नौकरी में हैं आप तो बहुत जरूरी है अपने परिश्रम और अपनी मेहनत पर भरोसा करें। जो लोग साझेदारी में व्यवसाय कर रहे हैं उन्हें आपसी तालमेल बनाकर रखना होगा, क्योंकि इस समय कुछ कानूनी मुद्दे आपको परेशान कर सकते हैं। सहयोगियों के साथ तू तू मैं मैं की संभावना भाई बचना चाहिए। पारिवारिक और सामाजिक दृष्टिकोण से सप्तम भाव के स्वामी सूर्यदेव छठम भाव में, छठे भाव में संचरण कर रहे हैं, तो ये स्थिति अच्छा नहीं संकेत दे रही है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। यदि आप विवाहित हैं तो थोड़ा सा सावधानी से काम रहे। जीवन साथी के साथ झगड़ा नहीं हो, तनाव नहीं हो, विवाद नहीं हो, इस बात का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। थोड़ा सा आर्थिक दबाव रहेगा, लेकिन मेहनत का लाभ मिलेगा। संतान पक्ष को लेकर चिंता है, लेकिन विद्यार्थियों और युवाओं को शिक्षा के दृष्टिकोण से, प्रतिज्ञा और परीक्षा के दृष्टिकोण से पूरा कौशल दिखाने का मौका मिलेगा और सफलता भी मिलेगी। विषय पर आपकी अच्छी पकड़ रहेगी। शोध कर रहे छात्रों को सफलता अच्छी मिलेगी, लेकिन मेहनत की आवश्यकता, संघर्ष की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण समय ठीक है। यदि कोई बीमारी है तो उसमें कमी आएगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगी और दवा भी काम करेगी। विशेष सावधानी, पारिवारिक सदस्यों की सलाह और आवश्यकता को नजरअंदाज ना करें। निजी संबंधों में तनाव ना आए, इस पर काम करना होगा। उपाय क्या है? शुक्रवार के दिन श्रद्धानुसार घी, दही, कपूर, अदरक किसी मंदिर में दान दीजिए। गौशाला में निरंतर ये एक महीना हर रविवार को जौ या जवार, जो आपकी इच्छा है, गौशाला में दान देना हर कष्ट हर परेशानी से छुटकारा दिलाएगा। नमन बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए सूर्यदेव छठे भाव के स्वामी होकर पंचम भाव कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं और बुधदेव आपके चतुर्थ और सप्तम भाव के स्वामी होकर पंचम भाव सूर्यदेव के साथ कर्क राशि में संचरण करेंगे। पंचम भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव अपनी सप्तम पूर्ण दृष्टि से ग्यारहवें भाव को देव, ग्यारह भाव लाभ का भाव है, आय का भाव है। व्यवसाय नौकरी के लिए समय ठीक रहेगा। कार्य व्यवसाय में आ रही उतार चढ़ाव में कमी आएगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, कारोबार में सफलता मिलेगी। जो नकारात्मक सोच है जो अनावश्यक व्यर्थ का तनाव उसमें कमी आएगी और कारोबार के लिए गए निर्णय लाभदायक अवसर प्रदान करेंगे। व्यापारी वर्ग के लिए यह समय पूर्णता लाभ और सफलता का है, क्योंकि लाभ भाव में विराजमान सूर्यदेव ग्यारहवें भाव को देख रहे हैं। लेकिन विवादी सौदों में पूंजी निवेश नुकसान देगा। विवादी सौदों में आर्थिक नुकसान का संकेत नजर आ रहा है और इस समय किसी से भी व्यापार में उधार लेन देन से बचना होगा। हाँ, खर्चा में बढ़ोतरी होगी, इस बात का मैं संकेत नजर आ रहा है, इस पर थोड़ा ध्यान करिए। नक्षत्र करना इस बात का संकेत सफलता भी है, लाभ भी है, सब कुछ है, लेकिन पूंजी निवेश करते समय अपनों का साथ बहुत जरूरी है, पारिवारिक रजामंदी बहुत जरूरी है और लीगल मामले भी देखना बहुत जरूरी है। जो काम है उस पर मेहनत करें, चाहे वो नौकरी हो चाहे व्यवसाय, परिवर्तन ठीक नहीं रहेगा। कार्य क्षेत्र में शांति का रवैया रखने से सफलता में चार चांद लगेगा। अपनी आक्रामकता पर काबू रखना चाहिए। यदि आप कोई जमीन जायदाद के व्यापार कर रहे हैं, उसमें काम है, प्रॉपर्टी में डील कर रहे हैं, तो अच्छा लाभ मिलेगा। सामाजिक और पारिवारिक मसलों को शांति से निपटाएं, संयमित रहे। जीवन साथी के साथ किसी तरह का कलह और विवाद झगड़ा करने से बचे। वैसे जीवन साथी आपको पूर्ण सहयोग करेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से समय आपके लिए अनुकूल है, लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से समय सावधानी का संकेत दे रहा है। समय पर भोजन ले, दैनिक दिनचर्या का ध्यान रखें। विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से एजुकेशन और कैरियर को लेकर ये surya ka rashi parivartan लाभ और सफलता का संकेत है। अपने विषय को लेकर आप स्पष्ट रहेंगे और उन पर आपकी पकड़ अच्छी होगी। देश विदेश में अध्ययनरत विद्यार्थियों को पूर्ण लाभ और सफलता मिलेगी और आप मेडिकल की लाइन में हैं तो लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे। विशेष सावधानी क्या है? उधार लेन देन से बचे, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। पेट और पाचन संबंधी कोई समस्या है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिए। क्या करें? हर गुरुवार को श्रद्धानुसार गुड़ और तिल की बनी रेवड़ियां कंजकों को बांटें। और श्रावण का महीना है, हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म जो स्नान उपरांत केसर और कच्चा दूध भगवान शिव के शिवलिंग में अर्पित करेंगे तो कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, सूर्यदेव और बुधदेव के कर्क राशि के संचरण में जो बुधादित्य की योग बनाए, उस बुधादित्य योग का बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, मैंने अपना आंकलन आपके सामने रखा है। मेरा कोई दबाव नहीं, कोई विवाद नहीं। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपके पास है, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। प्रभु के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ, और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।